नमस्कार, मैं रोहिद सावल आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ उत्तर प्रदेश में दूसरे दौर का जो मद्दान है उसके लिए चुना प्रचार थम चुका है 9 जिलों की 55 सीटों के लिए 14 तारिक को वोट डाले जाएंगे सुभे 7 बज़े से लेकिन देखिए जो 9 जिले हैं और 9 जिलों की 55 सीटे हैं ये 55 सीटें बहुत कुछ तैय करेंगी क्योंकि आगे के जो बान चरणों का जो मद्दान बचा है उस लिहाँ से ये दूसरा चरण बहुत है इससे पहले मैं आपको ये बताओं कि इस बार किस तरह की स्थितियां परिस्थितियां आपको ये जारना बहुत जरूरी है कि अगर 2017 के बात करें जिन 55 सीटों पर 14 तारिक तो मद्दान होगा वहाँ पर 38 सीटें भारतिये जनता पार्टी ने जीती थी वहीं अगर सपा की बात करें तो सपा ने 15 सीटें जीती थी दो सीटों पर कॉंगरेस जीती थी और एक सीट ब्यस्पी ने जीती थी लेकिन इस बार बीजेपी के लिए बहुत बड़ी चुनावती है अपने प्रदर्शन को दोहराना इसके पीछे बड़ी सारी वज़े हैं वज़े ये है कि 2019 के अगर लोकसभा चुनाव को भी अगर हम देखते हैं 2019 के चुनावे भी इस इलाके में भारतिय जनता पार्टी का प्रदर्शन 2014 के तुल्ला में थोड़ा कमजोर हुआ था ऐसे में भारतिय जनता पार्टी के तमाम दिगजों ने पूरा जोर लगाया यहाँ पर खुब रैलियां हुई, खुब जुबानी तीर चले लेकिन अब इसके अलावा यहाँ जानना बेहत जरूरी है कई सीटों पर बड़ी जबरदस टकर देखने को मिल रही है पहले रामपूर की बात करते हैं रामपूर के अगर बात करें तो आजम खान जेल से चुनाव लड़ रहे हैं रामपूर शेहर सीट से, उनके बेटा अब्दुल्ला आजम जेल से बाहर आ चुके हैं वो स्वार सीट से चुनाव लड़ रहे हैं अब्दुल्ला आजम का मुकाबला वहाँ पर हमजा मिया से है, हमजा मिया एंडिये के प्रत्याशी है, पूरे उत्तर प्रदेश में एंडिये ने एक मुस्लिम प्रत्याशी को चुनाव में उता रहा है, अब तक वो हमजा मिया है, वो नवाब परिवार से आते हैं, और उनक का मुकाबला अबदुल्ला आजम से वहां पर सिधे तोर पर है अखिलेश यादव खुद वहां पर पहुंचे रामपूर में तमाम पांचों सीटों पर उन्हों परचार किया और इसके अलावा अगर बीजेपी की बात करें तो भारतिये जुनता पार्टी के मंत्री है बलदेव सिंग उलक सिख मंत्री है तो उनकी किस्मत भी इसी चरण में दाओं पर लगी है और उनके सामने समाजवादी पार्टी ने सिख प्रत्याशी को उता रहा है तो भलदेव सिंग उलक के लिए भी यह चुना बड़ा चुनावतियों से भरा है यह तो हमने रामपूर के रण की बात कर ली तुछ रामपूर में एक और दिल्चस्प बात है दिल्चस्प बात ही है कि हम्जा मिया अगर एंडीय के प्रत्याशी है तो उनके पिता कॉंग दस तक कर इस बार देखने को मिल रही है अगर हम ये कहें कि एक तरफा चुनाव है तो ऐसी स्थिति बिल्कुल भी देखने को नहीं मिल रही है अब आगे बढ़ते हैं इसके लावा अगर हम बात करें शाहजांपुर के तो शाहजांपुर से सुरेश खरना आठ बार के विधायक है इस बार फिर वो कह रहे हैं कि रिकॉर्ड बनाने के लिए वो चुनावी मादान में उतरे हैं सहारनपुर की बात करें ख़ले शादव के बहत करीबी है आशु मलिक वो सहारनपुर से चुनाव लड़ रहे हैं इसके अलावा अगर कुंद्रकी सीट की बात करें, वो भी बेहद एहम है, यहाँ पर जियाउर रह्मान बर्क यहाँ पर, जो कि शफिकुर रह्मान बर्क जो कि सांसद है, उनके पोते हैं, वो चुनाव लड़ रहे हैं, तो उनकी किसमत भी यहाँ पर दाओ में है, इसके अल साइ, बी-एस-पी से चुनाव लड़ रहे हैं, यह तो बात हुई जो बड़े-बड़े चेहरे हैं, उनकी हमने बात कर ली, अब देखिए, पॉइंट ही है, अगर हम कुछ जिलेवार बात करें, सहारनपूर की मसलन जैसे बात कर लेते हैं, सहारनपूर में पिछली बार भ बात करें, 6 सीटें पिछली बार बिजनौर में भारतिय जनवता पार्टी ने जीती थी, इस बार प्रदर्शन को दोहना वहां भी बड़ी चुनावती है, और मुरादाबाद की बात करें, तो मुरादाबाद में बी-जे-पी का प्रदर्शन 2017 में भी कोई अच्छा नहीं बी-जे-पी को मुरादाबाद में खुब महनत करनी पड़ी, अब आगे बढ़ते हैं, अगर हम बात करें, अमरोहा की बात करें, तो अमरोहा में 3 सीट बी-जे-पी के पास थी, लेकिन इस बार भारतिय जनवता पार्टी अपना प्रदर्शन दोहराने की पूरी कोशिश क कर रही है, बदाईयों की बात करteं, बदाईयों में 5 सीटे थी, अब दीदेखिए बदाईयों के अगर हम बात करें, पूरी अभी तक जिन दिलों का मैने जिक्र किया तो बदाईयों में इस बार जो जातिय जतीलता है, वो बहत एहँ मैं, ओभीक्राशन की संग-मित्रा-म मौरिया तो यहां पर सपा को लगता है कि मौरिया के आने से उनको फाइदा मिल सकता है इसके लावा महान दल से भी समाजवादी पार्टी का गठवन्दन है जिसके मुख्या है केशव दे मौर्या तो वो भी है उनका भी ये प्रहाव क्षेतर माना जाता है तो इस बार सपा का ये दावा सपा कर रही है कि बदाईयू में वो तस्वीर बदल सकती है लेकिन बीजेपी की तरफ से भी जबरदस्ति हाँ पर चुनौती समाजवादी पार्टी को दी जा रही है बदाईयू में अखिलेश यादर ने भी अंतिम चरण में प्रचार किया वहाँ पर सभा की अथ बदाईयू में भी इस बार बड़े दिल्चस्प चक्कर देखने को मिलेगी असल बात यह है पॉइंट यही है अगर हम आगे बढ़ें रामपूर की मैंने आपको बात बता दी कि रामपूर में दो सीटें थी पिछली बार भारतिय जनता पार्टी के पास लेकिन इस बार उस प्रदर्शन को दोहराना और रामपूर देखिए इस पूरे चरण में रामपूर एक ऐसा जिल है जिस पर काम कर रहा है लेकिन अब जनता को अपना काम करना है जनता किसकी बात सुनती है किसकी बात को सच मानती है क्योंकि रामपूर में यह आज से नहीं अगर रामपूर के दिहास को आप उठाएं तो रामपूर में हमेशा से दो अलग अलग सच चलते हैं कि एक पक्ष का सच है लेकिन अंतिम फैसला जनरता को करना है बरेली सबसे महत्वपूर्ण है पिछली बार 9 में से 9 सीटे भारतिय जनरता पार्टी ने बरेली में जीती थी और इस बार सपा हलागी कॉंग्रेस वहाँ पर भारतिय जनरता पार्टी को सीधी चुनौती दे रहें बरेली पर भी सबकी नजर रहेंगी संभल के बात इसको एलावा शाहजापूर के अगर बात करें तो शाहजापूर में भी बीजेपी ने शांदार प्रदर्शन 2017 में किया था पांच सीटें जीती थी और इस बार बीजेपी दावा कर रही कि प्रदर्शन को और बहतर करेंगे जो एक सीट सपा लेगे थी उसको भी हम ले आएंगे लेकिन सपा इससे उलट दावा करती है जाहिर से बात है चुना प्रशार का शूर्थ हम गया दावे सब लोग करेंगे दस मार्ट से पहले हर पार्टी दावा करेंगे हम जीत रहे हम इतनी सीटे जीत रहे है लेकिन चो पॉइंट है पॉइंट ये है कि नौ जिलों में जहां पर मतदान होना है 35 फिरसद मुस्लिम आबादी यहां पर है असद्दुदीन ओबैसी ने संभल, बदाईू, मुरादा बादिन तमाम इलाकों में खुब रैलियां की, खुब प्रचार किया अब उन पर लोग कितना भरुसा करते हैं कितना नहीं ये कुछ नहीं कह सकते लेकिन पॉइंट ये है कि ये मुस्लिम वोटर्स, OBC वोटर्स इनका रुक क्या रहेगा इनकी जो मांगे थी असल मुद्दे थे वो क्या उन मुद्दों का अड्रेस करेंगे या जात्याधार पर वोटिंग होगी ये तमाम वो सवाल हैं जो लगातार सियासी फिजाओं में घूम रहे हैं प्रचार खत्म होने के बाद और दस तारीक तक ये चलते रहेंगे एक पॉइंट में आपको और बता दू भारतिये जनरता पार्टी ने साथ अपने सिटिंग विधायकों का टिकेट काटा है क्योंकि भारतिये जनरता पार्टी ने एक इंटर्ल सर्वे कराया जिस सर्वे में जहां-जहां सीट पर जो कम जो कमजोर प्रत्याशी लग रहा था उसको बदल दिया बीजेपी ने कोई चांस नहीं लिया इस पूरे लाके में इस पूरे सेकंड फीज में प्रत्याशियों के चैन में वहीं समाजवादी पार्टी और RLD गठवंधन के अगर बात करें क्योंकि गठवंधन दोनों मिलकर चुनाव लट रहे हैं दूसरे दौर्ट में भी तो इन दोनों ने भी एक एक सीट पर अपनी घेरे बंदी सहसे की है क्योंकि जिस तरह से मैं आपको बताया कि ठीक एन वक्त पर धरम सिंसेनी को सपा तोड़ कर लिया ही अपने पाले में ऐसे कई प्रयोग समाजवादी पार्टी ने भी की हैं तो ऐसे में कि दूसरे दौर चरण का जो मद्दान होना है मद्दान का प्रतिश्वत क्या रहता है ये बड़ा दिल्चस्प रहेगा और नतीजे नतीजों का इंतजार सबको रहेगा लेकिन दूसरे चरण की कुछ सीटे हैं एक बर फिर आपको बता दू कि रामपूर पर सब की बज़र रहेगी कि आखिर कार रामपूर के नतीजे क्या कहानी वया करते हैं एबी पी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी